NETWORK TODAY मैं जावेद अंसारी। स्वास्थ्य विभाग ने इस बार दशहरे को एक अनूठे अंदाज से मनाने का निर्णय लिया है। पिछले दो सालों से कोरोना वायरस का कहर सर चढ़कर देश दुनिया में बोल रहा है। कोरोना रूपी रावण को मारने की क्या तैयारियां हैं, आज बात इसकी। इसके लिए हम मौजूद हैं रीवा के सीएमएचओ मिश्रा जी के पास। जैसा कि आप जानते हैं, दूसरे डोज की तैयारी है, महा अभियान की तैयारी है, इंजेक्शन लगने हैं उन तमाम लोगों को जिनको पहली डोज तो लगी गई है, दूसरी डोज लगाने की तैयारी, और जिन जो पहली डोज से छूट गए उनको। सर, मेरा ये सवाल है कि 18 तारीख को किस तरीके की आपने तैयारियां कर रखी हैं?
जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया के साथ में भारतवर्ष में भी, मध्य प्रदेश में और रीवा ज़िले में भी कोरोना की पहली लहर और दूसरी लहर को हम लोगों ने नज़दीकी से देखा है। और वैज्ञानिकों का, विशेषज्ञों का मानना है कि शीघ्र ही नवंबर महीने में तीसरी लहर आना संभावित है। जो भी खतरनाक लोगों का अंदाज है कि अलग वेरिएंट रहेगा, इसमें जीवन को बहुत बड़ा खतरा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बच्चों को होने वाली ज़्यादा, दूसरी लहर में हमारे बच्चे पूर्ण रूपेण सुरक्षित थे, तीसरी लहर में बच्चों को प्रभावित होने की संभावना है। इसलिए आवश्यक है कि यदि हमको बचना है तीसरी लहर से तो कोरोना का जो टीकाकरण हो रहा है उसमें सब लोग सक्रिय भागीदारी से सहयोग करें। और अभी तक में रीवा ज़िला में 16 लाख लोगों को पहला डोज लग चुका है और साढ़े चार लाख लोग सेकंड डोज लग चुका है। इसके लिए हमारे सभी जनप्रतिनिधि, आम नागरिक, मीडिया, हमारे जिला प्रशासन, कलेक्टर साहब और हमारे स्वास्थ्य विभाग के लोग पूरी ताकत से पहला डोज और जो भी समय दूसरे डोज का समय रहता है उस समय में लगवाया है। मैं इसका स्वास्थ्य विभाग की ओर से आभार प्रदर्शन करता हूं। लेकिन अभी भी लगभग पौने तीन लाख लोग बचे हुए हैं जिनको कि दूसरा डोज लगना आवश्यक है। इसीलिए हम लोगों ने जिला प्रशासन, हमारे कलेक्टर साहब के निर्देशन में पूरे जिला में 500 से अधिक बूथ बनाए गए हैं जहां 18 तारीख को टीकाकरण किया जाएगा दूसरा डोज लगाने के लिए। हमारी आप सबसे अपील है कि जिन्होंने 24 जुलाई के पहले पहला डोज लगवाया था कोविशील्ड का, वो सभी लोग आके दूसरा डोज लगवाएं। और जिन्होंने 20 जुलाई 20 सितंबर जो पिछला महीना था, कोवैक्सीन 28 दिन में लगता है, तो जिन्होंने 20 बूथ बनाए गए हैं जहां 18 तारीख को टीकाकरण किया जाएगा दूसरा डोज लगाने के लिए, हमारी आप सबसे अपील है कि जिन्होंने 24 जुलाई के पहले पहला डोज लगवाया था कोविशील्ड का, वो सभी लोग आके दूसरा डोज लगवाएं। और जिन्होंने 20 जुलाई 20 सितंबर जो पिछला महीना था, कोवैक्सीन 28 दिन में लगता है, तो जिन्होंने 20 सितंबर के पहले कोवैक्सीन लगवाया है वो सब दूसरा डोज लगवाएं। और जो छूटे हुए लोग हैं पहले डोज के लिए वो भी लगवाएं सभी।
यहाँ डॉक्टर साहब मैं बीच में रोकूंगा, आपकी बातों से हमारे दर्शकों को काफ़ी चीज़ें समझ में आई होंगी। एक चीज़ जो नहीं समझ में आई होगी, थोड़ा इसके लिए ज़रा विस्तार से डाल दीजिए प्रकाश। वो सवाल ये है कि जैसा कि आपने अभी कहा तीसरी लहर नवंबर में संभावित है, जब माता पिता को इंजेक्शन नहीं लगेगा तो बच्चों पर किस तरीके से असर होगा, हमारे दर्शकों को जरा ये समझाइए।
एक मैं छोटा सा उदाहरण देता हूँ। ये बड़े बुजुर्ग हमारे बंद कमरे में सिगरेट पीते हैं और उसी कमरे में बच्चा सोया हुआ है, तो निश्चित रूप से जो सिगरेट पीने के जो दुष्परिणाम है कि फेफड़े का कैंसर हो जाता है, तो वो वो बच्चा भी भले वो सिगरेट नहीं पी रहा है, सो रहा है, पिता या बाबा के साथ, दादा बाबा दादी के साथ में खेल रहा है वहीं, उसके भी फेफड़े में ये धुआं जाता है और वो संक्रमित पूर्ण रूपेण वो भी कैंसर होने की भी उसको उतनी ही संभावना है। अतः हमारी जो बच्चे ये तभी सुरक्षित रहेंगे जब हमारे बड़े बुजुर्ग कोरोना को प्रोटोकॉल का पालन करेंगे, बाहर न निकलें, भीड़ में न निकलें, मास्क लगा के रखें और टीका अवश्य लगवाएं। यदि बड़े 18 साल के ऊपर टीका लगाने का जो अभियान है, इसमें सभी छात्र, सभी डायबिटीज़ के रोगी, ब्लड प्रेशर के रोगी, सभी व्यापारी, किसान, मजदूर, फेरी वाले, भीख मांगने वाले, सभी डायबिटीज़ के रोगी, ब्लड प्रेशर के रोगी, कैंसर के रोगी, थायराइड के रोगी, जो लकवा घर में ग्रसित हैं या वृद्धजन हैं, सभी को टीका लगवाना आवश्यक है। कुछ लोग ये कहते हैं अरे मुझे तो मरना ही है, तो अरे आप अकेले थोड़ी मरेंगे, कोरोना होगा तो आपका पूरा परिवार, पड़ोसी, आपसे संपर्क में रहने वाले सभी लोग पीड़ित होंगे, एक साथ 10-20 लोग मरेंगे आपके कारण। तो आप परिवार के लिए, अपनी अगली पीढ़ी के सुरक्षा के लिए ये टीकाकरण आवश्यक है।
परिवार की सुरक्षा तभी होगी जब आप टीकाकरण कराएंगे। आपने टीकाकरण कराया, आपके परिवार में कोरोना नहीं फैलेगा। कोरोना से बचने का एकमात्र उपाय केवल और केवल टीकाकरण। यह कहना था सीएमएचओ रीवा बीएल मिश्रा जी का।